दीदी लड़के लड़कियों को चिढ़ा रहे हैं दीदी ये लोग कह रहे हैं कि हमारा नाम कमल था तुमने हमारे नाम का नकल करके कमला रख लिया।
हाँ। क्या हो गया? हाँ। हाँ। हम्म। नकल कर लिया। हाँ। कमला रख लिया। कैसे? कमल अलग हुआ और कमला तो अलग हुआ है ना? है? देखो, कमल कमल के नाम में क्या आ रहा है?
आ
अ आ रहा है। और तुम्हारे नाम में क्या आ रहा है?
आ।
कमला। तो क्या हुआ? आ आया ना? तो जिन शब्दों के अंत में आ आता है, वो तो स्त्रीलिंग होते हैं। क्यों होते हैं स्त्रीलिंग? क्योंकि वो कहलाते हैं आकारांत शब्द, है ना?
आ शब्द
तो जो आकारांत शब्द होते हैं, वो होते हैं स्त्रीलिंग, है?
स्त्रीलिंग।
ठीक है? तुम कुछ पूछना चाह रही हो, क्या कह रही हो?
दीदी आकारान्त शब्द का अर्थ क्या है?
आकारांत शब्द का अर्थ है बेटा कि जिन भी शब्दों के अंत में आ आता है है ना? उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं आकार।
आकारांत शब्द।
शाबाश, तुम तो हमसे ज़्यादा जानते हो, हमसे पहले तुमने बता दिया। अच्छा एक बात हम फिर कहते तुमसे, यहाँ कुछ शब्द लिखे हुए हैं हैं? इसको तुम पढ़ो जरा।
लता रमा नासिका यमुना वाटिका।
हाँ हाँ ठीक है। अब ये बताओ कि इसके अंत में क्या आया है? अरे पढ़ तो लिया तुमने इतने अच्छे से, नहीं आया समझ में?
मुझे नहीं मुझे नहीं पता।
अच्छा एक बार हम पढ़ते हैं, फिर तुम देखना, है? हम धीरे धीरे पढ़ेंगे, ठीक है? ये लिखा हुआ है लता, ठीक? ये लिखा है रमा, ये है नासिका, ये यमुना और ये वाटिका।
वाटिका।
अब बताओ क्या आया अंत में सबके?
आ आ।
आ
हाँ, आ की आवाज़ सुनाई पड़ी ना तुमको? तो इसलिए ये सारे शब्द जो थे वो हो गए आकार
आकार शब्द।
आकारांत शब्द।
आकारांत शब्द हो गए, और इसलिए ये क्या हो गए?
हो गए।
स्त्री लिंग हो गए।
लिंग।
अच्छा, यही चीज संस्कृत में भी होती है। और कुछ शब्द जो होते हैं वो जब अकारांत होते हैं, यानी उनके अंत में तो आता अ है, है ना, वो अकारांत होते हैं, लेकिन जब हम उनके आगे क्या लगा देते हैं? आ लगा देते हैं। अ की जगह क्या लगा देते हैं? आ।
तब वो क्या हो जाते हैं बता?
आकारांत शब्द।
आकारांत शब्द।
हाँ आकारांत शब्द तो हो जाते हैं और उसके अलावा वो हो जाते हैं स्त्रीलिंग।
स्त्रीलिंग।
हाँ एक बार में एक बोलो, फिर हमें सुनाई नहीं पड़ता ठीक से, ठीक है? अब देखो, यहाँ हम तुमको उदाहरण बताते हैं इसका। ये लिखा हुआ है शब्द कुछ। कौन पढ़ेगा इसको? तुम पढ़ोगे? हाँ तो ये है पुल्लिंग शब्द है और ये हो गया उसके स्त्रीलिंग।
छात्र।
और किस तरह से जो पुल्लिंग शब्द हैं जिनमें अ लगा है, उसको हम आकारांत कर रहे हैं, उसमें आ लगा के उसको क्या बना रहे हैं? उसको स्त्रीलिंग बना रहे हैं।
स्त्रीलिंग।
तो सबसे पहला जो शब्द है वो क्या है?
छात्र।
और उसका स्त्रीलिंग क्या हो गया?
छात्रा।
बिल्कुल ठीक। दूसरा बोलो,
बालक।
बालक।
बालक। अब ये क्या है?
बालिका।
बालिका। इसमें क्या लग गया?
आ।
आ लग गया ना, आकारांत हो गया अब ये, तो ये स्त्रीलिंग हो गया।
स्त्रीलिंग।
अच्छा, ये क्या है?
शिक्षक।
शिक्षक।
और तुम बोलो जरा सा, ये क्या लिखा हुआ उसके आगे? स्त्रीलिंग बनाने के लिए तुमने क्या किया उसमें? आकार, हाँ, शिक्षक का क्या होगा तुम बताओ।
शिक्षक।
हाँ बोलो,
शिक्षिका।
क्या बोला तुमने? ठीक से नहीं बोला,
शिक्षिका।
दीदी हम बोले।
नहीं गलत बोल। शिक्षिका, हाँ तुम बोलो देखें।
शिक्षिका।
शिक्षिका।
शिक्षिका, हाँ शिक्षक का हो गया शिक्षिका।
शिक्षिका। शिक्षिका।
उच्चारण सही किया करो। हाँ अच्छा, अब हम तुमको ये बताएँ कि हर शब्द के साथ ऐसा नहीं होता, खासतौर से संस्कृत में। अब तुम ये देखो, संस्कृत के कुछ शब्द हम तुमको दिखाते हैं। ये आ गया चित्र देखना, और हम जब तुमसे पूछेंगे कि ये क्या है तो तुम हमको बताना। हाँ, ये चित्र किसका है?
नाव
नौका।
नाव का है। एक कोई बोलो। अच्छा तुम बताओ कि नाव को संस्कृत में क्या कहते हैं?
दीदी नौका।
नौका। ठीक है, इसमें भी क्या लगा?
आ।
आ।
आ लगा ना, और वो भी क्या हो गया?
इस
आप।
स्त्रीलिंग।
आकारांत
हाँ, आकारांत हो गया और स्त्रीलिंग हो गया। अब एक चीज, एक चित्र हम और दिखाते हैं तुमको। आ, ये चित्र है, हम्म, ध्यान से देखो और हमें बताना, हिंदी में नहीं, हिंदी में तो हम भी जानते हैं किसको कहते हैं नाक, लेकिन संस्कृत में क्या कहते हैं?
नाक।
नासिका।
नासिका।
सिका।
शाबाश, नासिका। इसमें भी क्या लगा हुआ है?
आ।
आ।
आ लगा हुआ है, आकारांत है, इसलिए स्त्रीलिंग है।
और स्त्रीलिंग भी है।
अच्छा अब एक चित्र हम तुमको और दिखाते हैं। अब ये चित्र देखो और बताओ कि किसका है। ये है चित्र तुम्हारे सामने।
बगीचा।
बगीचा।
ठीक है, हम बाग बोलते हैं हिंदी में, बगीचा बोलते हैं, उपवन बोलते हैं, बहुत चीजें बोलते हैं, लेकिन संस्कृत में क्या बोलते हैं इसको?
नास नहीं
वाटिका।
नहीं, एक मिनट, तुम,
वाटिका।
वाटिका।
हाँ तुम बोल, तुम बोलो, तुम बोलो, क्या बोलते?
वाटिका।
वाटिका।
हाँ, वाटिका कहते हैं। तो तुमने देखा नाक का क्या हुआ,
नासिका।
नाव का क्या हुआ?
नौका।
नौका।
और बाग का क्या हुआ?
वाटिका।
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 और ये सब क्या हो गए? तुम बताओ, इन सब के अंत में क्या लिखा लगा हुआ है?
आ।
आ लगा हुआ है। तुम बोलो, आ लगने से क्या हो गया? ये
स्त्रीलिंग हो गया।
स्त्रीलिंग हो गया, क्योंकि इसमें आकारांत
आकारांत शब्द है।
शब्द।
लग गए हैं। तो अब तुमको ये समझ में आ गया, क्या समझ में आ गया कि जब कोई किसी शब्द के अंत में,
आ लगता है वो आकारांत हो जाता है और स्त्रीलिंग भी हो जाता है।
हाँ, इसीलिए कमल का क्या हो गया था?
फूल ला
कमला।
कमला हो गया था ना। तो कमल, अब तुम कमला को चिढ़ाओगे? नहीं चिढ़ाओगे ना, है? वो कमल थोड़ी है, वो तो कमला है, उसके नाम के अंत में आ लगा है और आ लगने से वो स्त्रीलिंग हो गया, तो इसलिए उसने तुम्हारा नाम नहीं चुराया है। ठीक है, कैसे नहीं चुराया? जैसे हमने तुमको बताया कि छात्र का क्या हो गया था? छात्रा हो गया था।
छात्रा।
तुम बोलो बालक का क्या हो गया था?
बालिका।
तुम बताओ शिक्षक का क्या हो गया था?
शिक्षिका।
शिक्षिका हो गया था, तो वो क्या हो गया था?
स्त्रीलिंग हो गया था और आकारांत शब्द।
हाँ, तो अब तुमको समझ में आ गया कि आकारांत स्त्रीलिंग शब्द क्या होते हैं। ठीक है, अच्छा अब अगर समझ में आ गया है तो तुम बताओ, कोई दो शब्द ऐसे बताओ जो आकारांत स्त्रीलिंग शब्द हो।
विमला और कमला।
विमला और कमला।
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 उसी तरह से बालक का
बालिका।
बालिका।
बालिका क्या हो गया?
स्त्रीलिंग
स्त्रीलिंग।
हाँ हाँ हो गया ना, तो वो भी क्या हो गया?
और आकारांत शब्द।
स्त्रीलिंग हो गया। अब उसके बाद शिक्षक का शिक्षिका है ना, वो उसमें भी क्या हो गया?
शिक्षिका।
आकारांत हो गया और वो स्त्रीलिंग हो गया, है ना।
आकारांत शब्द स्त्रीलिंग हो गया।
तो इस तरह से हमने आकारांत शब्दों को आकारांत शब्दों में बदल के पुल्लिंग को स्त्रीलिंग में परिवर्तित किया, शब्दों को इस तरह से बदला। ठीक, समझ में आ गया?